आप सभी को मेरा नमस्कार इस वीडियो में आपको हमारे नए वेबसाइट के बारे में पूरी पूरी डिटेल्स की जानकारी मैं दूँँगा आपको वीडियो अंत से लाश्ट सक देखिए पहले तो हमारा ensolution.in था डोमेन नेम जोकी चेंज होकर हो गया है ensstars.com जोकी chrome open करते ही हमें डाल देना है ensstars.com और ऐसा home page आ जाएगा या अच्छे तरीके से banner दिख जाएगा यहाँ पर best sellers जोकी हमारे प्यारे product है दिख जाएंगे यह कुछ banner से हमारे mission, vision, goals यह आप सब लोग चेक कर सकते हो हमारा home page main important बात है कि हमारे mobile view में और desktop view में दो login के बटन से जोकी एक login का बटन है यह mobile view में यहाँ पर my account का यहाँ पर login है और second button है more में जाके direct seller login so two quid यह है इसलिए इसलिए कि पहले जो था my account का login बटन वह है इस shopping website के लिए shopping card के हमारे website के लिए और second जो था direct seller login यह login बटन दिया है हमारा जो भी purchase हुआ है उसका बीवी कितना है क्या हो गया है हमारे पूरे account के details यहाँ पर दिख जाएंगे so member register कर से करना है वो सब आप लोग जान ही so member register कर से करना है वो आप सब लोग जान चुके हो फिर भी मैं नए लोगों के लिए बताना चाहता हूँ कि हमें क्या करना है कि पहले तो new register बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमारी sponsor ID डाल देनी है जो कि मैं sponsor ID डाल देता हूँ और हमें position चूज करना है left में डालना है नए member को या फिर right में so यह राम कुमार fake ID है बताने के लिए मैं डाल देल रहा हूँ और choice ID आप 3 to 10 words में कुछ भी डाल सकते हो आपना नाम भी डाल सकते हो और mobile number का आखरी 3 to 10 numbers भी डाल सकते हो so मैं for example डाल देता हूँ 3 3 3 3 3 3 3 x 3 applicant name जो की demo का है हमारा demo test और password डाल देता हूँ मैं 1 2 3 4 यहाँ तक आप लोग समझ चुके होंगे कि कैसे रेजिस्टर कर देना है पहले sponsor ID left right हमारा choice code हमारा name password डाल के submit कर देना है उसके बाद second step देखो हमें back to home आ जाना है back to home आ जाने के बाद more button पे click करने के बाद यह देखो connect to shopping website यह तुरंत कर देना है वन टाइम प्रोसेस है easy है जो कि हमारा user ID था मैंने अब भी डाल देया था choice ID 3333 और password 1234 यह only one time प्रोसेस है देखो register successful हो गया to shopping website हमारे दो login बटन है जो कि एक admin का है और एक shopping website क्या है admin और shopping website connect करने के लिए यह हमें एक one time प्रोसेस कर देना है काफी simple सा प्रोसेस है यह होने के बाद यह देखो continue shopping पे आ जाने के बाद यहाँ से आप product purchase कर सकते हो हमें समझ लो कि पहले daily liver चाहिए तो add to cart कर दिया मैंने यह देखो उपर आ गया और बाद में green oil चाहिए तो add to cart कर दिया उपर आ गया यह green oil के बाद हमें bvb दिख जाएगा वो update चल रहा है एक दो दिन में आ जाएगा तो यहाँ पर आप search भी कर सकते हो जो product चाहिए या फिर यहाँ पर left side में categories है agriculture, best seller, FMCG, garments, healthcare healthcare में देखो sub category है जो की three dot button पे click करने के बाद आ जाते है वैसे ही electronics में sub category है और combo products में भी sub category है तो अब आपको combo products खरीदना है तो combo products में जाके health care, agree के यहाँ से खरीद सकते हो healthcare products में capsule यहाँ एक capsule पे click करने के बाद देखो दोस्तों आ जाते हैं हम capsule में का product चाहिए तो आप से tap करके देखो यहाँ तक उसका price, description कैसे यूज करना है वो सारी सारी details से आ तक मिल जाती है और यहाँ से add to cart कर सकते हो जितना quantity चाहिए प्लस माइनस करके या फिर cart में जाके भी आप quantity प्लस माइनस कर सकते हो दोनों option यहाँ पर है देखो नए members के लिए reviews ज़रूर दे देना जो की इस्तमाल करने के बाद आपको यह product कैसा लगा यहाँ से आप अपना नाम अपना review डालके rating देखके continue कर सकते हो इसके बाद यह देखो मेरा तो shopping cart फुल हो गया है मुझे इतने ही product चाहिए आपको चाहिए तो और भी add कर सकते हो व्यूव कार्ट में जाके यह देखो यहाँ पर देखिए अस्तमा का मैंने करीद लिया है daily liver का और green oil का यहाँ से आप change कर सकते हो अस्तमा मुझे 2 चाहिए तो 2 यहाँ पर update बटन है update बटन प्रेस करते ही यह देखो हो गया और उसका unit price total total bv कितना आ गया यह सब यहाँ दिख जाता है यह होने के बाद यह देखो आपको और भी product add करने है तो continue shopping पर जा सकते हो यह फिर check out कर सकते हो यह सारी की सारी हमारी जो purchase करने की process है यह जो है shopping cart के shopping cart के page पर हो रही है यानि की इस वाले page पर यहाँ पर check out के button पर प्रेस करते ही यह देखो login करने के लिए बोल रहा है है आप new customer है तो register कर सकते हो या फिर old customer है तो यहाँ पर login ID और password डाल सकते हो जो कि हमने डाला था डेमो का 333 और password 1234 यह login होने के बाद यह देखो my account, edit account, password, address book, wish list, order history, download यह सारी सारी details आ जाती है यहाँ से आप logout भी कर सकते हो और देखे सिंपल से 6 process है पहले process में देखे चेक out option आ जाता है दूसरे में billing details यानि की कोन से address पर कौन सा नाम चाहिए वो सब यहाँ पर डाल देदो, demo test मैं डाल देता हूँ, आपके company या फिर AMT रख दिया तो भी चलेगा, address ज़रूरी है, address को मैं डाल देता हूँ, ABCD, यह 3 letters से 128 characters से होना चाहिए, address 1, address 2 डाल देदो, ASDFI से कुछ भी, city डाल देता हूँ, मैं पोस्टल कोर भी डाल दो आप, और state चूज कर दो, उसके बाद continue करने के बाद देखो, billing details अलग है, delivery details अलग है, आपको billing details पे ही delivery ले लेनी है, तो यहाँ पर continue कर सकते हो, या फिर I want to use a new address बटन पर क्लिक करके, आपका delivery address वहाँ पर नया डाल सकते हो, continue करने के बाद देखो, franchise का जो भी चाहिए, इस इस franchise पर मुझे product चाहिए, या आप लिख सकते हो, और continue कर दो, उसके बाद देखो, bank transfer, यहाँ पर confirm करके, continue कर दो, और step 6 में देखो, confirm order में, अस्तमा के दो quantity, daily liver का एक और green oil का एक यह आ गया है, सब total आ गया है, total BV मेरा कितना है, 486 भी आ गया है, और यहाँ इस bank account पर transfer करने के बाद, confirm order कर देजा, यह देखो, your order has been placed ले हो गया है, यह देखो निचे, 5 बटन से home, search, view card, my account और more, यहाँ पर देख सकते हो, home पे आ जाने के बाद, फिर से आप my account में जा सकते हो, my account में जाने के बाद, हमारा order history, यहाँ पर मैं click कर देता हूँ, उसके बाद निचे scroll कर दो, और यहाँ पर order ID आपना कुछ है, वो 86 है, वो आ गया है, demo test, 333 है, demo test customer का नाम है, 333 हमारा ID है, number of product से status अभी pending है, total कितने का है, और यहाँ पर i account पे tap करके, सारे details आप जान सकते हो, कि bv कितना है, और total कितना आ गया है, यहाँ भी तो status pending है, क्योंकि यह admin के पास चला जाएगा, और वहाँ से आपका ID green होके, यहाँ पर complete दिखाई देगा, आपको अगर purchase करना है, तो shopping website में, my account में जाके यहाँ से login कर देना है, और हमारे team या फिर purchase details, या फिर हमारे bv कितना है, हमारा rank कितना है, rank income, matching bonus income, यह सारी सारी details, आपको more में जाके, direct seller login, जो कि यहाँ पर है, यहाँ पर tap करते, यहाँ से जब login करोगे, आप direct seller login से, यहाँ अपना admin panel आ जाएगा, हर member का, वो भी मैं इस वीडियो में दिखा देता हूँ, यहाँ पर capture fill कर दो, confuse मत हो जाना, दो login पैनल है, एक shopping purchase के लिए, और दूसरा admin का, जो कि हम आ गए अभी admin में, आमारे member के admin में, यहाँ पर दिखिए, income details, view करने के बाद यह देखिए, यह calculate होने के बाद यह दिख जाता है, यह तो नया ID है, इसलिए अभी तो यह green नहीं हुआ, इसलिए कोई भी amount नहीं शोग हो गरी, user ID 333, name, city, email, mobile आप fill कर सकते हो, और टेलिग्राम ज़रूर यूज कर देना, सारी सारी details update नहीं, टेलिग्राम पर आ जाते हैं आपने, यहाँ देखिए, register date आ गया, बीवे active date, तो जाने दो, balance दिख जाता है, और यहाँ three dot पर क्लिक करने के बाद देखिए, पहले तो है profile, profile में जाके आप upload profile picture कर सकते हो, 200 KB के नीचे चाहिए, यह profile picture आपको यहाँ पर दिख जाएगा, और आपके tree में भी दिख जाएगा, अपडेट profile कर देना है, bank details fill कर देना है, और यहाँ से आपको mail ID, mobile number, address, सारी सारी details, fill करके save कर देना है, second option आ गया है my team, my team में देखिए left team list, right team list, और direct list, और tree view, tree view में देखिए, यहाँ देख सकते होगी, triple three का है, अभी तो यहाँ से आप add member पर click करने के बाद, directly register पर आ जाएगा, यहाँ पर sponsor ID करने की ज़रूरत नहीं, सीधा choice ID डाल देने के बाद, आप submit button click करने के बाद, यहाँ right side पे आपका member आ जाएगा, वैसे आपका profile picture यहाँ पर show हो जाएगा, upload करने के बाद, so my team हो गया, उसके बाद my purchase, जो भी जितने भी purchase कर दिया है, वो April हो जाने के बाद, यहाँ पर दीख जाएगे, अगर नहीं दीख जाएगे, तो page your order from shopping website, यह button पर click करेंगे बाद, यहाँ पर दीख जाएगा, अभी तो कि एक green नहीं हो गया है, इसलिए ऐसे बोल रहा है, so my e-pin, यहाँ से आप e-pin खरिच सकते हो, directly admin के through, my statistics में देखिए, सारी की सारी details से आ तक आ जाएगी, हमारे total login कितने है, right left, total bv purchase कितना कर दिया है, total pending भी कितनी है, total paid भी कितनी है, यह सारी details यहाँ दीख जाएगे आपको, उसके बाद देखिए, my income, यहाँ से सारी की सारे आपकी income details दीख जाएगे, यह भी तो यह नया idea है, zero दीख जाएगा, इसलिए मैं छोड़ देता हूँ, reward में देखिए, हमारो जो reward section है, वो यहाँ आ जाएगा, आपको silver reward आप अच्यू कर देंगे, left में 5000, right में 10,000 bv, करने के बाद, अगर regular करोगे, तो 3000, और super 3 माहिने में करोगे, तो 4000 यहाँ जाएगा, और status देखिए, pending क्योंकि नया है, आप लोग का platinum होगा, pearl होगा, gold होगा, वो यहाँ दीख जाएगा, वो pending का complete होके, next level का दीख जाएगा, उसके बाद देखिए, यह 10 का 25 करके, नीचे का भी देख सकते हो, यहाँ फिर second button भी क्लिक करके, 15 का भी देख सकते हो, reward को हो गया, transaction, और message, message डारेक्ली admin को कर सकते हो आप, यह हो गया हमारा admin panel, कोई भी confusion मत कर देना, admin panel हमारा अलग है, जो की यह है, यहाँ पर आपको सारी income details, award reward दिख जाते हैं, और जो की दूसरा है हमारा shopping website, वो shopping website अलग है, enastars.com पे जाके आप वहाँ से product purchase कर सकते हो, यहाँ से आप कर सकते हो, वो हो गया admin, और my account में जाके यहाँ से login करने के बाद, यह आ गया हम shopping website पे, जो की e-card website है, यहाँ से आप नीचे स्क्रोल करके, यहाँ हमारा जो demo का user ID और password में डाल के फिर से login कर देता हूँ, login हो जाने के बाद, यह देखे, logout का option नीचे आ जाता है, यहाँ पर देख सकते है, my account, edit your account information, यहाँ से address भी change कर सकते हो, वी वी और order history, यह सब कर सकते हो, और product यहाँ से खर्ज सकते हो, कोई confusion नहीं, simple सा process है, दो login option इसलिए दिये है, जो की मैंने बताया था, एक shopping website के लिए है, जो की हमें वहाँ जाके product purchase कर देने है, और दूसरा है, जो की हमें सारे इक सारे हमारे details, जो की बीवी purchase हो गया है, income दिख जाएगा, order reward दिख जाएगा, यह हो गया है mobile view का, वैसे ही मैं कल आपको desktop view का भी video upload हो जाएगा हमारे YouTube चैनल पर, और वहाँ भी आप desktop view जो कोई laptop से login कर देता है, उसको समझ आ जाएगा कि कैसे कैसे कुछ, कैसे process है, कैसे करना है, तो mobile view का भी अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा, तो doubt होगा तो पूछ लेना जरूर, और desktop view का कल के वीडियो में मैं बता दूँगा,